नमश्कार मैं नासर उसन और आप देख रहे हैं किसान तक इसलता माई हैं CIRG ये खेंद्रिय बक्री अनुस्वनदान सर्फान मत्रा में कि CIRG बक्री पालन को लेकर साइंटिफिक तरीके से बक्री पालन कैसे किया जाए इसके लिए ट्रेनिंग देता है और ना सिर्फ पालन के लिए बलकि बक्रियों के नसल सुधार से लेकर उनका खानपान कैसा हो मौसम के हिसाब से उनका रख रखाब कैसा हो इसके अलावा जो कुछ नई सीज़ें जो आती हैं रिसर्च के बाद उससे कैसे अवगत कराया जा इन सब को लेकर वक्त वक्त पर पशू पालकों को ट्रेनिंग भी देता है तो सी आई आर जी पशू पालकों के लिए यानि की बकरी पालन से पहले सी आई आर जी किस तरह मददगार साबित हो इसके बारे में और ज्यादा जानकारी देने के लिए हमारे साथ मौझूद है सी आई आर्जी के डायरेक्टर मनीश कुमार चित भारत वस्त में आज की आज लगभग 15 क्रोड़ बक्रियां हैं जो की लगभग 3.3 क्रोड किसान जिनको पालते हैं और यह लगभग 27 संस्थान ज्यादा जुड़े होए थे जो कि छोटे समय नेवल पर पर काम करते थे जिसमें कि वह तीन से पांच बक्रियां एक समय पर पालते थे प्रतु अब कुछ समय से जो बक्री की आप योगिता पे बारे में सभी लोगों को पता लगा है इसकी दूद की मांग और इसका जो प्राइस है वह भी बढ़ रहा है दोनों चीजों का इस वजह से इसमें कई जो कमर्स्चियल गौट पार्मर्स हैं जो कि इसे ओर्गनाइज दंसे करना चाहरे हैं वो बढ़ रहे हैं इसी को देखते हुए कि इंद्रिया बत्री अनुसंदान संस्थान मग्द जो कि पिछले 43 वर्सों से किसानों के लिए कारे कर रहा है तो उसने वो लगातार इसके लिए कई सारे ट्रेनिंग प्रोग्रम और्गनाइज करता है एक हमारा नेशनल साइन्टिफिक गौट पार्मिंग ट्रेनिंग प्रोग्रम है जिसके अंदर हम लोग उनको साभी उसके बारे में उनको जानकारी जाती है फिर आपको कौन सी नसल की सेलेक्शन करनी चाहिए, क्ँएख्यव इसके नसल किसे शित्र में प्रोग्रम प्रोग्रमे प्रोग्रम हाई जिसके हम लोग certificate course कहते हैं जिस certificate को मिलने के बाद ये सारे national livestock mission और जो किसी के गंतरकत आपको कोई loan लेना है बैंक से कोई लेना है तो रीजनल रूरल बैंक के अंदर loan लेना है या नावाड के अंदर कोई scheme है उसके अंदर करना है तो आप उसके लिए eligible होते हैं इसके इलावा उसके उपर मैं काम करें उसकी जो special pellet feeding है उसके बारे में production unit लगाऊं तो हम लोग एक feed and product जो उसके उपर एक separate training program और्ग्राम और्ग्नाइज करते हैं ऐसी जो मुल्य वरिदी के हमारे जो पदार्त होते हैं दूद और मीट के value-added products जैसे हम लोग कहते हैं उसको उसके बना अभी हम अठारा तारिक से भी एक नया training program शुरू कर रहे हैं जो कि हम नीट से बनने वाले पदार्तों के बारे में उसमें complete जानकारी दी जाएगी और दूसरा एक training program है जिसमें कि हम लोग artificial insemination जो की नसर सुदार के लिए बहुत जुरूरी चीज है इसके उपर भी हम जिसके जुरूरत होती है किसानों को जिस प्रोग्राम की जुरूरत है वो समझते हैं कि हम इसके अंदर ज्यादा ट्रेनिंग की जूरूरत है ज्यादा प्रसिक्षन चाहिए हम इसको आगे नए सब्सक्राइब लेकर जाना चाहते हैं हम उसके इसाफ से उनके लिए एक डिजाइनर ट्रेनिंग प्रोग्राम भी और नए ट्रेनिंग जो अभी शायद चल भी रही है आपके शुरू होने वाली है तो उसमें क्या जो ग प्राइजनिक तरीके से करना चाहिए आपने बहुत अच्छी बात दी है कि भारतवस्च में लगबग 11 क्रोड जानवर बक्रियां हर साल कटती है और उनमें से 11 क्रोड में से लगबग 90 प्रतिश्य जानवर वो बहुत ही छोटे स्लाटरा उसमें या दुपानों पर या उस गोगोषान एक उसके बारे में जानकरी मिल सकती और हमारा मीट हम पैदा कर रहे हैं वो खाने के लिए स्वस्ठ है कि नहीं मीट उसकी बारे में जानकरी होंती इन सब को देखते हुए हम लोग ने इसके उपर एक बहुत अच्छा प्रोग्राम भी और्डाइज किया है और कि वेटनेरी डॉक्टर को एंटी मार्टम पोस्ट मार्टम एग्जामिनेशन और बेसिक जो हाईजीन तो रखने के लिए क्या-क्या जुरूरति हैं उसके बारे में हम लोग उनको ट्रेनिंग देते हैं तो और हम अपनी दरफ से पुरी कोशिश करना चाहते हैं कि यह आगे वो चेनिंग के बाद जाएं और साफ सुत्रा मीट पैदा करें और इसमें हम लोग यह ट्रेनिंग प्रोग्राम हम लोग अपने SC ST प्रोग्राम जो कि एक प्रोग्राम चल रहे हैं उसके अंदर हम लोग उनके लिए बिल्कुल फ्री ओक्रस्ट कर रहे हैं और जो SC और ST जि कर सके और उनको उसमें चाकू भी दिया जाता है और दूसरी जो उनकी जुरूरत की चीज़ें वह सारी हम लग उनको प्रवाइड करते हैं तो देखा दशकों आपने कि किस तरह से CIRG ट्रेनिंग के बाद भी अपने पशुपालगों की हर तरह से मदद करता है चाहे वो टेक्नलोजी की बात हो या पशुपालगों में कोई नई चीज जो शामिल हुई है उसकी बात हो हर वक्त 12 महीने और 24 घंटे कहें कि इसके लिए CIRG ने हेलप लाइन नंबर भी जारी कि किया हुआ है अपना जो पशुपालगों के लिए 24 घंटे खोला रहता है वो किसी बी तरह की जानकारी यहां से ले सकते हैं ट्रेनिंग से जुड़ी और पालन से जुड़ी हुई भी तो इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए आप हमारे साथ बने रहें किसान तक्वा अगर यह वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक जरूर करें अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर ले और नोटिफिकेशन पाने के ले बेल आइकन भी दबा दे